Hello students, welcome to mech online lectures. Lecture number 52 चल रहा है Thermodynamics के ऊपर। लेक्चर नंबर 51 यानी पिछला लेक्चर उठाकर जरूर देखना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएंगे। उसमें मैंने आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताई थी, एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको समझाया था। कंपटीशन में बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके दिमाग का नॉलेज बढ़ाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेरा ऑब्जेक्टिव आपको एक्सपर्ट बनाना है, आपके कॉन्सेप्ट्स को जबरदस्त स्ट्रॉन्ग करना है। और उसी वीडियो के अंत में मैंने आपको इस चीज का दर्शन भी करवाया था। There is some term related with polytropic process, उसको हम कहते हैं Polytropic Specific Heat, जिसको सी पॉली बोल सकते हो। जैसे सीपी होता है, सीवी होता है, specific heat at constant pressure, specific heat at constant volume, वैसे ही Specific Heat polytropic process के एसोसिएशन में, जिसको कह सकते हैं Polytropic Specific Heat, और उसका फॉर्मूला है N minus gamma by N minus one into CV. इस टर्म से सीवी को मल्टीप्लाई कर देंगे, वेयर सीवी क्या है, specific heat of system at constant volume, आपको पता ही है। गामा क्या है, गामा है सीपी और सीवी की रेशियो, यानी कि उस सिस्टम की Specific Heat प्रेशर पे कितनी है, कांस्टेंट प्रेशर पे, उसी सिस्टम की Specific Heat कांस्टेंट वॉल्यूम पे कितनी है, सीपी बाय सीवी की रेशियो ले लो, गामा निकल के आ जाएगा, वो रहा ये गामा। तो एन है Polytropic इंडेक्स ऑफ प्रोसेस, क्योंकि जो प्रोसेस हो रही है उसका कोई ना कोई Polytropic इंडेक्स होगा। कैसे, जैसे प्रोसेस है आपके पास P V raise to power N is equal to constant, ये रही वो Polytropic प्रोसेस। तो यहां ये जो एन है इसी का नाम है Polytropic इंडेक्स। तो एन है, गामा है और आपके पास सीवी है। तो इस फॉर्मूले को यूज करके आप Polytropic Specific Heat की वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है जी, जो कि अनडाउटेडली आपके पास क्या आने वाला है, वो हमेशा नेगेटिव ही आने वाला है। मैंने पिछले लेक्चर के एंड में आपको एक्सप्लेन कर दिया था उसी कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है ना। ये हमेशा नेगेटिव ही आएगा, क्यों आएगा अब उसके ऊपर मैं दोबारा नहीं जाऊंगा। यहां मेरा पर्पज क्या है, इस फॉर्मूले को आपको डिराइव करके सामने दिखाना, क्योंकि अदरवाइज तो ये ऐसा हो जाएगा कहां से आ गया ये, ठीक है। हमने उस चक्कर में तो पढ़ना नहीं, हमने तो एक एक चीज को समझना है विद एविडेंस, ठीक है, देखना है उसका प्रूफ क्या है। तो इस चीज का प्रूफ आज आपको मैं इस छोटे से लेक्चर क्लिप में दिखाने जा रहा हूं, तो देख लीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। मान लो हमारे पास एक क्लोज्ड सिस्टम था जिसके ऊपर Thermodynamic प्रोसेस हुई है। कौन सी प्रोसेस हुई है, Polytropic प्रोसेस ही हुई है। तो उसका प्रेशर, उसका वॉल्यूम चेंज कर जाएगा, वॉल्यूम वी, प्रेशर पी, ठीक है। स्टेट थी मान लो स्टेट वन, इनिशियल स्टेट, और उसके ऊपर प्रेशर था पी वन, वॉल्यूम था we one, और फिर बाद में स्टेट टू बन गई, प्रेशर बन गया पी टू, वॉल्यूम बन गया we to, और इस तरह से कोई प्रोसेस चली होगी। वो प्रोसेस कौन सी है, polytropic, P V N is equal to constant, ठीक है जी। ये आपको समझ में आता है, इसलिए मैंने थोड़ा जल्दी में आपको दिखा दिया। अब इस प्रोसेस में जो कि Polytropic प्रोसेस है, कुछ ना कुछ HeatTransfer हुआ होगा, ठीक है जी। वो HeatTransfer का फॉर्मूला क्या है, डेल क्यू। HeatTransfer इस प्रोसेस में कितना हुआ, ये प्रोसेस कहां से कहां चली, वन से टू, वन स्टेट से चली टू तक सिस्टम को पहुंचा गई, तो इसमें कितना HeatTransfer हुआ उसका फॉर्मूला हमारे सामने है gamma minus N by gamma minus one into वर्क ट्रांसफर कितना हुआ इस सिस्टम में, डेल डब्ल्यू कितना हुआ वन टू टू में। तो ये देखिए, ये फॉर्मूला कहां से आया, लेक्चर नंबर 49 में आपको मैंने ड्राइव करके बताया था जब हमने HeatTransfer देखा था कि PolytropicProcess में कितना होता है। ये उसका फॉर्मूला है, gamma minus N gamma minus one. ये गामा एन वही बातें हैं जो मैंने आपको पहले बताई हैं। तो ये मल्टीप्लाई हो गया वर्क ट्रांसफर से। और दूसरी बात, ये वर्क ट्रांसफर का फॉर्मूला कितना होता है फिर इसी PolytropicProcess में 1 से 2 अगर प्रोसेस हुई है तो वर्क ट्रांसफर कितना होता है, वर्क ट्रांसफर का फॉर्मूला हुआ फिर P one V one minus P two V two by N minus one. ये कहां से आया, ये मैंने जब वर्क ट्रांसफर बताए थे आइसोथर्मल में, आइसोकोरिक में, हम्म, Adiabatic में, polytropic में, शुरू के लेक्चर्स में, तो वहां पर फिर मैंने आपको ये फॉर्मूला ड्राइव करके दिखाया था। रेफरेंस है आपके सामने, आप देख लेना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, उसमें आपको प्ले, पूरे कोर्स की playlist मिल जाएगी, लिंक्स मिल जाएंगे सभी वीडियोस के। तो ये दो फॉर्मूले हो गए हमारे पास, P1 V1 यानी कि वन स्टेट के इनिशियल स्टेट के ऊपर पैरामीटर प्रेशर के वॉल्यूम के, P2 V2 यानी फाइनल स्टेट के ऊपर प्रेशर वॉल्यूम कितना था। अब आपने कुछ नहीं करना, इसको उठाकर जरा यहां पे सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, डेल डब्ल्यू की वैल्यू यहां पे भर दीजिए, तो आपके पास एक्सप्रेशन थोड़ा सा चेंज कर जाएगा। देखिए क्या बन रहा है, डेल क्यू HeatTransfer की हम बात कर रहे हैं, 1 से 2 कितना हुआ, ये हुआ फिर gamma minus N by gamma minus one, एक सारा मल्टीप्लाई हो गया डेल डब्ल्यू वन से two, del W one two one से टू कितना है, P one V one minus P two V two by N minus one. ठीक है जी, हमने सब्स्टिट्यूट किया और कुछ नहीं किया। अच्छा, उसके बाद अगर सपोज यहां पर एक बात ले रहे हैं हम, ये जो सिस्टम था जिसके ऊपर प्रोसेस हुई है वो आइडियल गैस था। ठीक है, हमारी ज्यादा कैलकुलेशंस आइडियल गैस को लेकर ही होती हैं, एयर को भी आइडियल गैस ही हम ले लेते हैं। तो आइडियल गैस के लिए हमारे पास P V is equal to M R T, जिसको आइडियल गैस इक्वेशन आप बोलते हो, आइडियल गैस इक्वेशन याद है ना, ये उसके ऊपर एप्लीकेबल होती है। अगर ये सिस्टम कौन सा था, आइडियल गैस था, ठीक है, तब उसके ऊपर ये इक्वेशन लग जाएगी, ideal gas equation, M mass of the system KG में, टी टेम्परेचर केल्विन स्केल के ऊपर एब्सोल्यूट टेम्परेचर, आर क्या हो गया गैस कांस्टेंट, उस गैस का कांस्टेंट क्या है, ठीक है ना, कैरेक्टरिस्टिक गैस कांस्टेंट पहले बता रखा है मैंने आपको। तो यहां पर पीवी अगर एम आर टी है तो पी वन we one क्या हुआ, फिर पी वन we one बनता है एम, क्योंकि एम वन लिखने का कोई लॉजिक नहीं है कि स्टेट 1 के ऊपर कितना मास था, क्लोज सिस्टम है ना, तो जितना मास यहां होगा उतना ही मास यहां होगा, मास तो इन आउट कुछ नहीं हुआ, तो एम एम ही है, आर आर ही है, जो यहां पर गैस थी वही यहां पर है, कोई उसमें चेंज तो नहीं आ गया, तो टी का बन गया आपके पास टी वन, यानी वन स्टेट के ऊपर कितना टेम्परेचर था। ऐसे ही P one P two P two V two कितना हुआ फिर एम आर टी टू। तो ये दो चीजें हम यहां पर सब्स्टिट्यूट कर देते हैं and we are getting gamma minus N by gamma minus one multiplied with, देखो यहां से एम आर T one minus M R T two and divided by N minus one, ठीक है, यहां तक आ गया। अब थोड़ा सा इधर उधर करेंगे एक्सप्रेशन में कुछ। देखो हमारे पास m है, m है, तो m तो दोनों टर्म्स में से कॉमन आ जाएगा। यहां बच रहा है n माइनस वन, इस n माइनस वन को इधर लिख देते हैं, गामा माइनस वन को इधर लिख देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो गामा माइनस एन ये ऊपर वाला डिवाइडेड बाय इस गामा माइनस वन को हमने उधर ले जाना है, एन माइनस वन को इधर कर देते हैं, एन माइनस वन ये इधर आ गया, और गामा माइनस वन यहां रख देते हैं, गामा माइनस वन, और ऊपर से हमारे पास क्या आ गया, m कॉमन था, m कॉमन और r भी कॉमन था, r भी बाहर आ गया। So this is also getting multiplied and this is multiplied with now T1 minus T2, इस टर्म के साथ ये मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है ना। थोड़ा सा हमने इधर उधर रीअरेंजमेंट किया है। अच्छा, उसके बाद देखो T1 माइनस टी टू को हम बना देते हैं T2 माइनस टी वन, तो उससे क्या होगा, माइनस साइन आ जाएगा ना एक, वो माइनस साइन हम यहां पर लगा देते हैं, तो गामा माइनस एन को उल्टा कर दिया, एन माइनस गामा, ठीक है जी, गामा माइनस एन का बन गया एन माइनस गामा, तो यहां बन जाएगा T two minus T one, ऐसे हो जाएगा, साइन एडजस्ट हो गया। तो यहां पर एन माइनस गामा बन गया divided by N minus one, ये वाली टर्म बन गई ऐसे। तो यहां पर एम जो था ये वाला, ये हम शुरू में लिख देते हैं, एम से मल्टीप्लाई हो गया, और r by gamma minus one ये बच गया। R by gamma minus one क्या होता है, ध्यान दो, r by gamma minus one ये हमारे पास एक रिलेशन है सीवी, सिस्टम की Specific Heat कांस्टेंट वॉल्यूम पर कितनी है, जिसको कहते हैं specific heat at constant volume, उसका और गामा और आर का ये रिलेशन हमारे पास है। मैंने पहले आपको प्रूव भी करके दिखाया था पिछले लेक्चर्स में। तो यहां पर आ गया हमारे पास सी वी और ये मल्टीप्लाई हुआ फिर T two minus T one के साथ, ठीक है। तो ये हमारे पास जो एक्सप्रेशन बना है डेल क्यू HeatTransfer का, कितनी HeatTransfer हुई वन से टू में, ये आ गया mass of the system into ये वाली एक टर्म बच गई हमारे पास, ये वाली टर्म, ठीक है, into T two minus T one, M into something into T two minus T one. तो बाकी सब मिटाकर मैं इसको दोबारा से यहां लिख देता हूं और फाइनली हम अपने कंक्लूजन पे पहुंच रहे हैं। तो ये लिख दिया हमने दोबारा से वही एक्सप्रेशन सेम एज सच, ठीक है। अब उसके बाद देखो, जब भी हम किसी प्रोसेस में हीट देते हैं, किसी सिस्टम को हीट देते हैं, तो मान लो हमने हीट दी है डेल क्यू, तो ये फॉर्मूला तो आपने पढ़ा होगा ना, पहले मैंने भी समझा रखा है, this is equal to M C delta T, ठीक है, डी टी, यानी कि टेम्परेचर में कितना चेंज हुआ डी टी, जिसको कहोगे आप final temperature minus initial temperature. Heat देने से पहले कितना था, हीट देने के बाद कितना है, हीट इतनी दी है और मास कितना है सिस्टम का एम, तो इस सी क्या बचता है, सी बचता है Specific Heat उस सिस्टम की, ठीक है। मैंने आपको समझाया था ये Specific Heat सिस्टम की M C D T, M C D T या एम सी डेल्टा टी आपने बहुत बार यूज किया है। जब फेज चेंज नहीं होता तब आप इस एक्सप्रेशन को आराम से लगा लेते हो HeatTransfer की कैलकुलेशंस करने के लिए। तो यहां पर भी तो HeatTransfer ही हमने निकाला है, PolytropicProcess में कितना हुआ वन से टू, डेल क्यू वन से टू, तो ये हमारे पास कुछ इस तरह से फॉर्मूला आ रहा है, M into this something into T two minus T one. तो देखो इससे जरा ये सेम ही तो है, m ये समथिंग ये बन गया सी और ये T two minus T one, T two minus T one. इसका मतलब है अगर ये Specific Heat हम इन जनरल बोलते थे तो ये हमारे पास कौन सी प्रोसेस की डिस्कशन हो रही है, Polytropic की। तो इसको क्या बोलें फिर हम, इस टर्म को क्या बोलें, इस टर्म का फिर हम नाम रखते हैं Polytropic सी, सी नहीं Polytropic सी, यानी Polytropic Specific Heat. तो यही वो सी पॉली है, Polytropic Specific Heat. तो हमारे पास Polytropic Process के लिए HeatTransfer क्या हुआ फिर, डेल क्यू वन से two M into C poly into temperature change T two minus T one. और polytropic C, polytropic specific heat का फॉर्मूला क्या है, N minus gamma by N minus one into C V. बाकी ये नेगेटिव होता है, जैसे मैंने पहले बताया आपको, इसकी डिस्कशन पिछले लेक्चर्स में हो चुकी है, आप देखना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमने उससे कुछ ना कुछ कंक्लूजन विड्रॉ किया था। ठीक है जी, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then thank you very much.